Hello Friends, Welcome to Future Walk क्या आप सबी को भी मेरी तरह थार बहुत पसंद है लेकिन एक कोशन हम सब के दिमाग में आता है जो कि है कि वाई थार इस बेस्ट ऑप्शन तू बाइ इन SUV इन इंडियर मार्केट थार ही हमें क्यों कसरे करनी चाहिए फिलाल की डेट में अगर हम एक SUV बाइ करना चाहते हैं और 4x4 ऑप्शन आप्ट करना चाहते हैं आज की वीडियो में हम इसी कोशन का आंसर समझेंगे दोस्तों इंडिया में लोग गाडियां अपने अपने सपने पूरे करने के लिए खरीते हैं और एक सेग्मेंट वो भी है जो कि अपना भोकाल बनाने के लिए गाडियां खरीते हैं एंड महिंद्रा थार ये दोनों चीजें ही अच्छे से फुल्फिल करती है गाड़ी में अच्छे घासे 2500cc के इंजिन की पावर मिलती है 4x4 की capabilities भी मिलती है इस कार को आप कहीं भी ले जाओ बटी आपका साथ नहीं छोड़ेगी 2nd factor है गाड़ी के looks महिंद्रा थार में गजब के muscular looks आते हैं जिसकी वज़े से लोगों को ये बहुत पसंद आती है इसका road presence भी बहुत अच्छा है और साथी साथ ये ज़ादा attention सीख करती है लोगों का सपना भी पूरा किया है जो थार लेने का सोचते थे बट effort नहीं कर पाते थे क्योंकि initially इसके price बहुत हैवी होती थी अब ये आपको 10 lakh की starting range से ही मिल जाएगी थार के सस्ते होने का कारण इसका compact design है और साथी साथ इसका sub 4 meter होना इंडिया में बहुत से लोग off-roading के बहुत ज़ादा शोकीन होते हैं बट कई कंपनियों की गाड़ी बहुत महंगी होती है जैसे के land rover, jeep, g wagon बट महिंद्रा थार के सस्ते होने की वज़े से कई लोगों का off-roading का सपना भी पूरा हो जाता है इन सभी खूबियों के साथ गाड़ी में एक छोटी सी कमी है जो कि है space की जो लोग महिंद्रा थार में 7 से dropped करना चाते हैं उनके लिए महिंद्रा ने खास 4-door थार launch करने का plan किया है जिसकी काफी ज़दा image सामने आई है तो friends ये थी महिंद्रा थार के उपर एक छोटी सी वीडियो I hope you like it Please do comment कि आपको थार के बारे में क्या अच्छा लगता है और मिलते हैं और किसी interesting topic के साथ एक अगले वीडियो में Till then, thanks for watching सकता है झाल झाल झाल